दर्भंगा बिहार राजगी संस्कतिक राजधानी के नाम से पूरे भारत में प्रसद है बागमती नदी के किनारे बसा ये शहर अपने आम और मखानों के लिए जाना जाता है दर्भंगा बिहार का एक मात्र ऐसा शहर भी है जहाँ पर भारत का पहला भुकम परोधी महल मौझूद है जिसे हम दर्गोना पैलस के नाम से जानते हैं इसके अलावा ये शहर पटना के बाद बिहार का दूसरा सबसे बड़ा मेडिकल हब भी है 2006 में आई एक रिपोर्ट के मताबिक बिहार का दर्भंगा भारत का 250वा सबसे पिछड़ा जिला भी है दर्भंगा बिहार का एक मात्र ऐसा शहर भी है जहाँ पर भारत का दूसरा लाल के लिए मौझूद है जिसे हम दर्भंगा फोल्ट के नाम से जानते हैं इसके अलावा यहाँ पर मौझूद अहिल्या मंदिर भारत का एक मात्र ऐसा मंदिर है जहाँ पर भगवान की पूजा महिला पंडित के दौरा की जाती है दर्भंगा जिला कई सारे पडोसी जिलों से भी घीरा हुआ है दर्भंगा के उत्तर में मदूबनी जिला, दक्षिर में समस्ती पूर जिला, पूर में शहर्षा जिला, तता पश्चिम में सीता मडी और मुझफर पूर जिला मौजूद है लगभग बाइस सो असी वर्ग किलोमीटर के छेत्र फल में फैले हुए दर्भंगा जिले की जनसंख्या, दोहजार ग्यारा की जनगरना के एनुसार, उन्तालिस लाग से उपर धी जनसंख्या के एनुसार, दर्भंगा बिहार का पाचवा, और भारत का चौसटवा, सबसे ज़्यादा घनियवादी वाला शहर भी है धार्मिक रिष्टी कोर्ट से दर्भंगा जिले में 77 प्रतिशत हिंदू, 22 प्रतिशत मुस्लिम, वाएक प्रतिशत अन्य धर्म के लोग निवास करते हैं शेयर की साचर्दादर 57 प्रतिशत है जिसमें पुरुष साचर्दादर 66 प्रतिशत और महीला साचर्दादर 45 प्रतिशत है दर्भंगा जिला को अठारा तैसीलों में बटा हुआ है जिनमें दर्भंगा सदर, बहादुरपुर, बहेडी, हाइगाट, हनुमाननगर, क्योटी, जले, सिंगवारा, कीरतपुर, बिरॉल, अलीनगर, बेलीपुर, और घंश्यामपुर शामिल है दर्भंगा को पटना के बाद बिहार का एजुकेशन हम भी बोला जाता है यहां का दर्भंगा मेडिकल कॉलेज, मिधिला डेंटल कॉलेज, दर्भंगा संस्कृत उनिवर्सिटी और दर्भंगा कॉलेज ओफ इंजीनरिंग, आधी यहां के प्रमुक सेच्छनिक संस्थान है पौराणिक मानना था कि अनुसार कुछ इतियासकारों का ऐसा भी कहना है कि इस शेहर का नामकरण द्वार बंग शब्द से हुआ था जिसका आर्थ होता है टूटा हुआ दर्भंगा से हुआ था जिसका आर्थ होता है बंगाल का दर्वाजा मद्दकाली नियुक के दौरान इस एतियासिक छेत्र की स्थापना दर्भंगी खान नामक मुगल सिल्टान के दौरा की गई थे यह वो दौर था जब यह शेहर अपने सबसे अच्छे वक्त से गुजर रहा था उस कालखंड के दौरान इस एतियासिक छेत्र मितलांचल सूबे की राजधानी हुआ करता था अंग्रेजों के कालखंड में भी दर्भंगा छेत्र का परचम बिहार में सबसे उचा हुआ करता था आवा गमन के जश्टी कोण से दर्भंगा शेहर रेल मार्ग, सडक मार्ग और वायू मार्ग अर्थात तीरों मार्गों से जुड़ा हुआ है रेल मार्ग दर्भंगा शेहर में कुल दो रेल्वे स्टेशन मौजूद है दर्भंगा जंक्षन और लहरी सराय रेल्वे स्टेशन जिसमें के दर्भंगा जंक्षन रेल्वे स्टेशन शहर के मुख्य और वेस्ट रेल्वे स्टेशनों में से एक है यहांबर प्लेटफॉर्मों की संख्या 5 है और 8 रेल्वे ट्रैक मौझूद है बिहार के पटना और गया जंक्षन के बाद दर्भंगा जंक्षन बिहार का तीसरा सबसे वेस्ट रेलवे स्टेशन भी है दरबंगा सुपरफास इंटर सिटी एक्सप्रेस, क्रांती एक्सप्रेस, पटना गया एक्सप्रेस जैसी कई प्रमुक रेलगारिया दरबंगा जंक्शन से होकर बुजरती है सड़क मार्ग शेहर के समिती रोड पर मवजूद BSRTC बस स्टेशन शेहर का मुख्य बसड़ा है ये बसड़ा अपने सड़क मार्ग के जरिये पटना, गया, मुझफपरपुर जैसे कई बड़े शेहरों से जुड़ा हुआ है जिसके जरिये आप दरबंगा शेहर तक पाउट सकते हैं वायू मार्ग दरबंगा शेहर के रानीपूर इलाके में मवजूद दरबंगा एरपोर्ट शेहर का मुख्य हवाईड़ा है कई एकर के विशाल छेत्रफल ने फैला हुआ ये हवाईड़ा पटनावा गया एरपोर्ट के बाद बिहार का तीसरा सबसे बड़ा एरपोर्ट भी है दरबंगा का ये हवाईड़ाब ने वायू मारण के जेरिये दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर जैसे कई बड़े शेहरों से जुड़ा हुआ है बॉलिवुड के महा नायक संजे मिश्रा, गायक कार मैथली ठाकुन, लेखक एचसी वर्मा, संजे पासवान, गायक कार उधित नारायन, जैसी कई महा नस्तियों का संबन्ध भी बिहार के दरबंगा से रहा है दरबंगा शेहर की अर्थे में वैस्ता मुख्यता क्रशी पर आधारित है गेहू, धान, गंड़ा और मक्का यहां की मुख्ये फसले है शेहर के उध्योगों में हस्त शिल्प उध्योग, चीनी मिल उध्योग, राइस मिल उध्योग, यहां के प्रमुक उध्योग है बीदिय से भी जाना जाता है हर साल लाखो सेलानी दर्भंगा शेहर की खूप्सूर्ती को देखने आते हैं अई जनते हैं कौन से परेटकिस्टल हैं जिनके बिना दर्भंगा शेहर का ब्रह्मण अधूरा नगा का किला शेहर की रामबाग कॉलोनी रोड पर मौजूद है दरभंगा का किला जिसे भारत का दूसरा लाल किला भी बोला जाता है लगवग 85 एकड़ के विशाल छेतरफल में फैले हुए इस किले का निर्मार राजा कामेश्वर सिंग के दौरा सन 1947 में करवाया गया था किले का निर्मार लाल बलुवा पत्थरों से करवाया गया है जो किले की सुंदर्दा में चार चांद लगा देते हैं आज के समय में इस इतियास से किले का प्रयोग मिधिला विश्वध्याले के रूप में किया जाता है आज के समय में ये केला इत्यास में रुजी रखने वाले लोगों के लिए किसी परेटा के स्थाल से कम नहीं है अहीलिया स्थान धरवंगा जेंगसल से लगबग तीन किलोमेटर की दूरी पर मौझूद अहीलिया स्थान शेहर के सबसे प्रमग दर्शनी स्थलों में सेख है पराडिक मानता के अनुसार इस्थानेली लोगों का ऐसा मानना है कि जब भगवान शीराम अपने 14 वर्ष का वनवास पूरा करके अयोध्या लोट रहे थे तब उनके चरणों के सामने एक पत्थर टकरा गया था और उस पत्थर से मादा अहिल्या उत्पन हुई थे इसी कारण वस आज भी यहाँ पर भगवान राम की पूजा एक महिला पंडित ही करती है जो अपने आप में एक अधुत करिश्मा है होली रोजरी चर्च दरवंगा शहर के बीचों बीच मौजूद होली रोजरी चर्च भारत की सबसे पुरानी चर्चों में से एक है चर्च का दिर्मार सन 1890 के दसक में करवाया गया था परदू सन 1857 के कालखंड में ये चर्च भूकम के जटकों के कारण पूरी तरह धस्त हो गई हर साल 25 दिसंबर वो यहाँ पर बड़े दिन का त्योहाद बड़े धूम धाम से बनाया जाता है श्यामा मंदिर दरवंगा जंशन से लगबग एक किलोमेटर दूर मौजूद श्यामा मंदिर का दिर्मार 1935 में एक समसान घाट के उपर करवाया गया था इस्तानीनी लोग का ऐसा मानना है कि यहाँ पर सच्चे मन से मांगी गई मुराद जरूर पूरी होती है इसके अलावा यहाँ पर इस्तानीनी सधालू एकांद में बैठ कर शान्ती का अनुमभ भी करते है यह वीडियो आपको कैसा लगा यह आपको कमेंट में एक बार जरूर बता है वीडियो देखने के लिए आपका